नमस्कार, मैं Dr. Nivedita आज आपसे बात करूंगी साइनस के बारे में। साइनस हमारे नोज़ की जितनी बोन्स होती हैं उसमें ही एक आप बोल सकते हैं कि स्पेस होता है जिसमें से डिफरेंट आर्टरीज, वेन्स, नर्व्स या आप ऐसा कह सकते हैं कि डिफरेंट उस प्लेस से, उस जगह से, डिफरेंट चैनल्स से चीज़ें निकलती और जाती हैं। अगर हम चेक करें तो नेज़ल मेम्ब्रेन होती है वहाँ पे mucus जो निकालती है, बहुत ही पतली सी मेम्ब्रेन होती है, साइनस मेम्ब्रेन जिसे कहा जाता है। वहाँ से साइनस मेम्ब्रेन से सिक्रीट होता है mucus, बहुत थिन mucus होता है जो आपकी नोज़ जो होती है उसको क्लीन ड्रेन करने का काम करता है। वहीं से mucus निकल के आपका इजेक्ट आउट हो जाता है। तो उस एटमॉस्फेयर को क्लीन रखने का, यानी नेज़ल आपकी जो ना, नाक की जो स्पेस है उसे क्लीन रखने का काम है इस साइनस से निकलने वाले mucus का। तो आप देख रहे हैं कि साइनस बहुत सारी चीज़ें कर रहा है। नंबर वन, आपके नेज़ल जो ब्लॉकेज है उसको क्लीन करता है, नेज़ आपकी हेल्दी एटमॉस्फेयर बनाने की कोशिश करता है। उसके साथ में जो भी आप air ले रहे होते हैं, इनहेल कर रहे होते हैं, उसे वार्म और मॉइस्चराइज करने का भी काम इसका होता है। इसके साथ में आपके जो भी infection है वो ना हो और आपका नेज़ल ब्लॉकेजेस सब क्लियर रहे, साइनस का ये मेन काम है। sinusitis, इसमें आपका एक वर्ड आइटिस जुड़ जाता है साइनस के साथ। इसका मतलब है उस साइनस में अगर inflammation यानी कि सूजन आ जाए तो उसकी वजह से जो डिजीज़ होती है उसे बोलते हैं sinusitis. Sinusitis एक बहुत ही क्रॉनिक प्रॉब्लम भी हो सकती है और एक्यूट प्रॉब्लम भी हो सकती है। मतलब अगर आपको infection हुआ और वो लगातार काफ़ी दिनों से बना हुआ है, उसकी वजह से आपको sinusitis हो सकता है, जो एक्यूट प्रॉब्लम है। क्रॉनिक मतलब लगातार आप अगर नज़ला, ज़ुकाम, कोल्ड, कफ, infection इस तरीके की चीज़ें आपको लगातार अगर बनी हुई हैं तो क्रॉनिक sinusitis हो सकता है। पता कैसे चलेगा कि आपको sinusitis है या नहीं है? इसके कुछ मुख्य लक्षण होते हैं, जैसे कि सर में दर्द होना, किसी स्मेल का ना आ पाना, आ, क्योंकि ये mucus मेम्ब्रेन जो होती है वो सूजन आ जाती है वहाँ पे और बलगम जो निकल रहा होता है, mucus जो होता है उसे निकल जाना चाहिए आपके नेज़ल ब्लॉकेजेस से, नेज़ल पैथवे से, लेकिन अगर वो नहीं निकल पा रहा है तो अंदर ही अंदर जमा होता रहता है और वो सड़ने लगता है, जिसकी वजह से स्मेल आने लगती है। तो आपने देखा होगा जिनको साइनस है बहुत ज़्यादा, उनके पास जाने से भी आपको एक अलग तरीके की स्मेल आएगी, उस पेशेंट को भी खुद आती है वो स्मेल। तो इस ब्लॉकेज की वजह से उनको आ, उनकी जो आवाज़ है, बेसिकली ये स्पेस है आपकी नाक में, तो जो आप आवाज़ आपकी निकल रही है उसको रेजोनेंस मिलता है, मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, गूंज आती है उस आवाज़ में।
ये ब्लॉकेज होने की वजह से उनकी आवाज़ भी बदल जाती है, प्रॉपरली वो साउंड नहीं आ पाता है। Of course cold and cough तो बनेगा ही, उसके साथ में सांस लेने और छोड़ने में भी आपको दिक्कत आने लगती है। तो आपको समझ में आया कि साइनस क्या है और sinusitis क्या है, दो अलग-अलग चीज़ें हैं। साइनस कोई प्रॉब्लम नहीं है, sinusitis प्रॉब्लम है। अगर उधर पे infection हो जाता है और जो बलगम निकल जाना चाहिए वो अगर रुकने लग जाता है तो उसकी वजह से जो प्रॉब्लम आती है वो sinusitis होती है। इससे निजात कैसे पाएंगे? आपको ये ध्यान देना है कि बार-बार infection होने की वजह से sinusitis होता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट आपको infection होने से बचना है। ये उन लोगों को ज़्यादा होता है जिनकी स्किन सेंसिटिविटी, मतलब जो sinus की जो आसपास की मेम्ब्रेन्स है वहाँ पे सेंसिटिविटी अगर ज़्यादा हो तो उसको प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो सकती है। इसके साथ में जो लोग प्रोन है कोल्ड कफ या फिर, अ, इनकी इम्यूनिटी काफ़ी कम है, उनको ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। तो ऑफकोर्स आपको करना क्या है, कोल्ड कफ यानी कि ठंडी चीज़ों से, खट्टी चीज़ों से, अ, अपने आप को बचाना है, नहीं लेना है उन चीज़ों को। ऑफकोर्स आप अपने आप को कवर करके रखें। अगर आप बार-बार इन्फेक्शियस हो रहे हैं तो मास्क पहनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप किसी इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आएंगे तो उसे भी ये प्रॉब्लम होने की प्रॉब-, अ, का खतरा है, और अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो दूसरे को भी हो सकती है। तो अपना प्रोटेक्शन आपको प्रॉपरली बना के चलना है। इसके साथ में आप अपने खाने पीने पे ध्यान दें, गर्म पानी लें अगर हो सके तो। आयुर्वेद में इसका बहुत ही अच्छा इलाज संभव है। जनरली आपने देखा होगा sinusitis का treatment एलोपैथी में हो रहा है, अ, लेकिन फिर भी लोगों को प्रॉपर आराम नहीं मिलता है। आपको खुद को sinusitis, हमारे पास ऐसे पेशेंट्स आते हैं जो बताते हैं हमें sinusitis है पंद्रह साल से, बीस साल से, लेकिन कुछ प्रॉपर आराम नहीं मिला है। वो इसलिए क्योंकि एलोपैथी में कोई भी आपको treatment, प्रॉपर treatment नहीं मिल पाता। इन द सेंस एलोपैथी में आपको, अ, एक परमानेंट सॉल्यूशन नहीं मिलता, वो टेम्प्रेरी इलाज करते हैं, यानी साइन और सिम्टम्स को देख के उसको वहीं पे दबाने की कोशिश करते हैं। लेकिन आयुर्वेद की अगर आप बात करें तो वो जड़ पे काम करता है, यानी कि आपको ये देखना होता है कि आपको ठंडी चीज़ों से प्रॉब्लम है, infection प्रोन हो, प्लस इम्यूनिटी आपकी कम है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के जब आप अपनी treatment करते हैं तो आप देखेंगे कि आपका प्रॉब्लम सॉल्यूशन आपको प्रॉ-, अपनी प्रॉब्लम की मिलनी शुरू हो गई है, और आपकी जो ये sinusitis की इंटेंसिटी थी, बहुत जल्दी जल्दी आपको, अ, प्रॉब्लम हो रही थी, infection हो रहा था, पूरा नेज़ल ब्लॉकेज हो चुकी है, आवाज़ प्रॉपरली नहीं निकल रही है, वो धीरे धीरे आपकी कम होते हुए ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाती है। अगर आयुर्वेद में आप इसका इलाज चाहते हैं तो आप नंबर पे कॉल करके हमसे जान सकते हैं। प्रॉब्लम्स अपनी जो भी क्वेरी है आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, क्योंकि आयुर्वेद में आपका सिर्फ दवाइयों के साथ ही नहीं, कुछ आपके नेज़ल ट्रीटमेंट्स के साथ में भी इसको, अ, नेज़ल ऑयल पुट करके भी आपका जो ब्लॉकेजेस हैं उसे क्लियर किया जाता है।
इसके साथ में आपको कुछ एक्सरसाइजेज भी बताई जाती है, स्पेशली प्राणायाम। जब आप प्राणायाम या कोई भी सांस का अनुलोम विलोम एक्सरसाइजेस करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज़ होना शुरू होता है और आपके साइनस इन्फ्लामेशन है, जो सूजन है, वो धीरे धीरे कम होती चली जाती है और आपका जो ये ब्लॉकेज हो रहा है mucus का, वो भी धीरे धीरे ड्रेन आउट होना शुरू हो जाता है। तो आपको अगर साइनस से रिलेटेड कोई क्वेरी है, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Will try our best, हमारी टीम पूरी आपकी हेल्प करने की कोशिश करेगी। धन्यवाद।